हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल पे। आज इस वीडियो में ज्ञान बिंदु GS Academy का बिहार पुलिस का प्रैक्टिस सेट नंबर फाइव देखने वाले हैं। तो चलिए इसे स्टार्ट करते हैं। इसमें एक भी प्रश्न आप लोग को गलत देखने को नहीं मिलेगा, क्योंकि मैंने सारे प्रश्न को अपने नोट्स और फिर गूगल के द्वारा मिलाया है। इसमें तीन या चार क्वेश्चन का जो आंसर था वो गलत दिया गया था। मैं आप लोग को वो आगे दिखाऊंगी, आप लोग भी डिसाइड कर सकते हैं। फर्स्ट नंबर क्वेश्चन दिया गया है, निम्न में से किस पुराण का संबंध गुप्त वंश से था? किस पुराण का संबंध गुप्त वंश से था? तो यह हो जाएगा वायु पुराण। गुप्त रूप से क्या बहती है? तो वायु बहती है। इस तरह से याद रखिएगा, वायु पुराण में हमें गुप्त वंश के बारे में जानकारी मिलती है। वही विष्णु पुराण से हमें मौर्य वंश के बारे में जानकारी मिलती है। मत्स्य पुराण से सातवाहन वंश के बारे में, सातवाहन वंश के बारे में जानकारी मिलती है। ध्यान रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सांख्य दर्शन के प्रवर्तक निम्न में से कौन थे? सांख्य दर्शन के जो प्रवर्तक थे यह थे कपिल मुनि, ऑप्शन नंबर ए। न्याय दर्शन के गौतम हो जाएंगे और योग दर्शन के पतंजलि, योग दर्शन के पतंजलि। निम्न में से कौन सा कथन सही नहीं है? इसका आंसर बहुत मुश्किल से मिल पाया है, बताइएगा कौन सा कथन है जो सही नहीं दिया गया है। कन्नड़ साहित्य का त्रिरत्न पंप, पोन एवं रत्न, तमिल साहित्य का त्रिरत्न कंबन, ओटकुट्टन और पुंगलेंदी। चोलकालीन सिक्के कालंजू चांदी के थे, यही गलत है, ऑप्शन नंबर सी। बाकी सब सही दिए गए। एक बार फिर से देखते हैं। कन्नड़ साहित्य का त्रिरत्न पंप, पोन एवं रत्न था। तमिल साहित्य का त्रिरत्न कंबन, ओटकुट्टन और पुंगलेंदी। चोल कला का सांस्कृतिक सार निचोड़ या नटराज प्रतिमा जो कि कांस्य की बनाई गई थी, कांस्य की बनाई गई थी। इसका जो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, जो कि गलत है। चोलकालीन सिक्के कलंजू जो होते थे या चांदी के नहीं हुआ करते थे, सोने के हुआ करते थे। ध्यान रखिएगा, बहुत मुश्किल से ये मिल पाया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मोहम्मद गौरी का भारत पर पहला सफल आक्रमण किसके विरुद्ध हुआ था? सफल आक्रमण कब हुआ था? मुल्तान पे हुआ था ग्यारह सौ पचहत्तर ईस्वी में, और यह पहला आक्रमण था। मोहम्मद गौरी का जो द्वितीय आक्रमण था ग्यारह सौ ग्यारह सौ अठहत्तर ईस्वी में गुजरात पर आक्रमण किया था और वहाँ के शासक थे मूलराज द्वितीय। मूलराज द्वितीय ने इसे पराजित कर दिया था, ध्यान रखिएगा। उसके बाद ग्यारह सौ इक्यानवे का तराइन का प्रथम युद्ध, जिसमें मोहम्मद गौरी को पृथ्वीराज चौहान तृतीय ने पराजित किया था। ग्यारह सौ बानवे ईस्वी में तराइन का द्वितीय युद्ध लड़ा गया था, जिसमें मोहम्मद गौरी ने पृथ्वीराज चौहान तृतीय को पराजित कर दिया था। ग्यारह सौ चौरानवे ईस्वी में चंदावर का युद्ध हुआ था, जिसमें मोहम्मद गौरी ने जयचंद को, गढ़वाल का शासक था जयचंद, उसे पराजित कर दिया था। इसका जो लास्ट आक्रमण था बारह सौ पाँच में खोखर जाति के विरुद्ध, और बारह सौ छह ईस्वी में इसकी मृत्यु हो गई थी। इसी का गुलाम था मोहम्मद गौरी का कुतुबुद्दीन ऐबक। कुतुबुद्दीन ऐबक जिन्होंने दिल्ली सल्तनत की स्थापना की थी, राजधानी बनाया था लाहौर को, लाहौर को राजधानी बनाया था। बारह सौ छह ईस्वी में दिल्ली सल्तनत की स्थापना की थी। बारह सौ छह से लेकर के बारह सौ दस तक कुतुबुद्दीन ऐबक का शासन था और चौगान खेलते समय कुतुबुद्दीन ऐबक की मृत्यु हो गई थी। कुतुबुद्दीन ऐबक के बाद जो शासक बना था यह आराम शाह बना था, आराम शाह बना था। उसके बाद इल्तुतमिश शासक बना था। इल्तुतमिश को ही दिल्ली सल्तनत का वास्तविक संस्थापक कहा जाता है। इन्होंने इक्ता प्रणाली को शुरुआत की थी।
इक्ता प्रणाली को शुरुआत की थी। टका और जितल दो सिक्के चलाए थे, टका और जितल दो सिक्के चलाए थे और इन्होंने दिल्ली सल्तनत की जो राजधानी लाहौर से परिवर्तित करके दिल्ली को बनाई थी। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, बहुत आगे जा सकता है इससे प्रश्न। विजयनगर आने वाला प्रमुख विदेशी यात्री में से कौन देवराय द्वितीय के समय आया था? मैं बहुत बार बताई हूँ आप लोग को, विजयनगर आने वाला प्रमुख विदेशी यात्री कौन जो देवराय द्वितीय के समय आया था। देखिए विजयनगर साम्राज्य की जो स्थापना की गई थी तेरह सौ छत्तीस ईस्वी में मोहम्मद बिन तुगलक के समय, मोहम्मद बिन तुगलक के समय विजयनगर की जो राजधानी थी यह थी हम्पी। हम्पी किस नदी के किनारे? तुंगभद्रा नदी के किनारे, तुंगभद्रा नदी के किनारे। तुंगभद्रा किस नदी की सहायक नदी है आप लोग कमेंट करके बताएंगे। विजयनगर पे टोटल चार वंशों ने शासन किया था, संगम, सालू, तुलु और अरावीडु। संगम, सालू, तुलु और अरावीडु। सर्वाधिक जो शासनकाल था यह संगम वंश का था, मैं बार बार आप लोग को बता चुकी हूँ। अब यहाँ पे क्वेश्चन आता है कि विदेशी यात्री कौन जो देवराय द्वितीय के समय आया था, तो यह आया था अब्दुल रज्जाक। अब्दुल रज्जाक यह कहाँ का रहने वाला था? तो यह फारस का रहने वाला था, फारस का रहने वाला था। इसके पुस्तक का नाम है मतला ए साहेन। मतला ए साहेन से हम लोग को जानकारी मिलती है विजयनगर साम्राज्य के बारे में। निकोले डी कांटी जो आया था यह इटली का रहने वाला था, इटली का रहने वाला था और यह आया था देवराय प्रथम के दरबार में, देवराय प्रथम के दरबार में। देवराय प्रथम वही है जो सबसे पहले, सबसे पहले मुस्लिमों को सेना के रूप में चयनित किया था और सर्वाधिक जो सेना रहते थे देवराय द्वितीय के दरबार में, मुस्लिम सेना देवराय द्वितीय के दरबार में। नूनिज या पुर्तगाली यात्री था, पुर्तगाली यात्री था, यह किसके समय आया था बताइएगा? यह आया था अच्युत देव राय के समय, अच्युत देव राय के समय आया था। डोमिंगो पायस और बारबोसा यह भी पुर्तगाली यात्री था, यह कृष्णदेव राय के दरबार में आया था, कृष्णदेव राय के दरबार में आया था, ध्यान रखिएगा। चलिए आगे बढ़ते हैं। विजयनगर साम्राज्य की स्थापना किसने की थी? तो हरिहर एवं बुक्का दो भाइयों ने किया था। इनके गुरु विद्यारण्य थे। शिवाजी अष्टप्रधान में विदेशी मंत्री को क्या कहा जाता था? शिवाजी के अष्टप्रधान में विदेश मंत्री को क्या कहा जाता था? देखिए विदेश मंत्री को कहा जाता था सुमंत। क्या कहा जाता था? सुमंत या फिर दबीर कहा जाता था, ऑप्शन नंबर सी। शिवाजी के अष्टप्रधान में कौन कौन शामिल थे? तो एक जो थे यह थे सर ए नौबत। सर ए नौबत जो होते थे यह सेना के प्रमुख होते थे, सेना प्रमुख को सर ए नौबत कहा जाता था। नेक्स्ट है अमात्य। अमात्य जो होता था यह वित्त मंत्री होता था। अमात्य कौन होता था? तो यह वित्त मंत्री होता था। नेक्स्ट है चिटनिस। चिटनिस जो होता था यह सचिवालय प्रमुख या फिर पत्राचार विभाग होता था। चिटनिस जो होता था पत्राचार या फिर सचिवालय प्रमुख होता था। वही वाक्यानवीस गृह मंत्री होता था। पंडित राव, पंडित राव धार्मिक सलाहकार होते थे। पेशवा प्रधानमंत्री होता था। यही आठ होते थे। एक न्यायाधीश होता था। किस सिख गुरु का प्रारंभिक नाम लहना था? बताइएगा किस सिख गुरु का नाम लहना था। देखिए शिवाजी का जो जन्म हुआ था सोलह सौ सोलह सौ सत्ताईस में हुआ था। और मृत्यु कब हुई थी? सोलह सौ अस्सी ईस्वी में। इन्होंने राजधानी किसे बनाई थी? तो रायगढ़ को, रायगढ़ को। अब यहाँ पे बताइएगा कि सिख गुरु का प्रारंभिक नाम लहना था। देखिए सिख गुरु में जो टोटल गुरु हुए हैं यह दस हुए हैं। दसों का क्रम आप लोग याद रखिएगा। पहले गुरु जो थे यह गुरु नानक देव थे, जिन्होंने सिख धर्म की स्थापना की थी। दूसरे गुरु, और इन्होंने सबसे पहले लंगर व्यवस्था प्रारंभ किया था, लेकिन सुचारू रूप से जारी करवाया था गुरु अंगद देव। और इन्होंने गुरुमुखी लिपि की शुरुआत की थी, गुरुमुखी लिपि की शुरुआत की थी। इन्हें ही लहना कहा जाता है। इसके अकॉर्डिंग ऑप्शन नंबर बी इसका राइट आंसर हो जाएगा। हम लोग कहाँ पे थे? दस गुरु का नाम। हाँ, पहले गुरु गुरु नानक देव, दूसरे गुरु जो थे यह गुरु अंगद थे, तीसरे गुरु अमरदास, तीसरे गुरु अमरदास, चौथे गुरु रामदास, चौथे गुरु रामदास थे जिसे अकबर ने पाँच सौ बीघा जमीन दिया था और इन्होंने अमृतसर शहर की स्थापना की थी। पांचवें गुरु कौन थे? तो यह थे अर्जुन देव। अर्जुन देव थे जिन्होंने आदि ग्रंथ की रचना की थी और आदि ग्रंथ की रचना की थी और हर मंदिर का जो कि गोल्डन टेम्पल जिसे कहते हैं उसका निर्माण करवाया था। और अर्जुन देव की हत्या किसने करवाई थी? तो जहांगीर ने, जहांगीर ने। नेक्स्ट गुरु हैं, नेक्स्ट गुरु हैं हरगोविंद। कौन है? जिन्होंने अकाल तख्त की स्थापना की थी, हरगोविंद। सातवें गुरु, सातवें गुरु हरि राय, सातवें गुरु हरि राय, आठवें गुरु हरकिशन, नौवें गुरु तेग बहादुर। तेग बहादुर की हत्या औरंगजेब ने करवा दी थी, औरंगजेब ने करवा दी थी। शीशगंज गुरुद्वारा यहाँ पे है, चांदनी चौक के पास, कभी आइएगा तो देखिएगा शीशगंज गुरुद्वारे के पास। और इनके बेटे दसवें गुरु गुरु गोविंद सिंह, जिनका जन्म हुआ था पटना में, पटना साहिब फेमस है, उन्होंने सोलह सौ निन्यानवे ईस्वी में, सोलह सौ निन्यानवे ईस्वी में खालसा पंथ की स्थापना की थी। नांदेड़ महाराष्ट्र में इनकी मृत्यु हो गई थी, हालांकि हत्या कर दिया गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सुरक्षा प्रकोष्ठ की नीति का संबंध किस गवर्नर जनरल से है? सुरक्षा प्रकोष्ठ की नीति का संबंध किस गवर्नर जनरल से है? तो यह हो जाएगा वॉरेन हेस्टिंग, लॉर्ड हेस्टिंग या वॉरेन हेस्टिंग, और वॉरेन हेस्टिंग होगा option number A, Warren Hasting. Option number A बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। इन्होंने ही बंगाल में द्वैत शासन जो लागू किया गया था सत्रह सौ पैंसठ ईस्वी में, उसे समाप्त कर दिया था सत्रह सौ बहत्तर ईस्वी में। निम्न में से किस विद्रोह से संबंधित चित्तर सिंह थे? निम्न से किस विद्रोह से संबंधित चित्तर सिंह थे? चित्तर सिंह का जो संबंध हो जाएगा यह रामोसी विद्रोह से। रामोसी विद्रोह कब हुआ था? महाराष्ट्र में हुआ था उन्नीस सौ बाईस ईस्वी में, उन्नीस सौ बाईस ईस्वी में हुआ था महाराष्ट्र, महाराष्ट्र के खास करके पुणे में यह हुआ था। भील विद्रोह तो बहुत सारे हुए हैं, एक भील विद्रोह याद रखिएगा अठारह सौ बहत्तर से पचहत्तर के बीच जो चला था। अहोम विद्रोह, अहोम विद्रोह जो हुआ था अठारह सौ अट्ठाईस में, अठारह सौ अट्ठाईस ईस्वी में, और इसका जो नेतृत्व किया था गोमधर कुंवर ने। कहाँ हुआ था? तो असम में हुआ था। नेक्स्ट है कोल विद्रोह, कोल विद्रोह अठारह सौ इकतीस में हुआ था, अठारह सौ तीस इकतीस में हुआ था, और इसका नेतृत्व जो किया था यह किया था जतरा भगत और बुधो भगत ने। इसका जो राइट आंसर है ऑप्शन नंबर बी है।
नेक्स्ट प्रश्न है, निम्न में से किसने 1906 में Indian Society of Oriental Arts की स्थापना किया? Indian Society of Oriental Arts की स्थापना कब किया गया है? 1906 में। किसके द्वारा? तो अविंद्रनाथ टैगोर के द्वारा, अविंद्रनाथ टैगोर के द्वारा। ऑप्शन नंबर डी। एक छोटा सा आप लोग से रिक्वेस्ट है, अभी तक हमारे वीडियो को लाइक नहीं किए हैं तो लाइक कर लेंगे, चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लेंगे और बेल आइकन को भी क्लिक कर लेंगे और जहाँ तक हो सके इसे शेयर भी किया करेंगे। बीच में आप लोग को डिस्टर्ब मैं नहीं करती हूँ, लेकिन फिर भी आज मैंने रिक्वेस्ट किया है क्योंकि मैंने इस वीडियो में काफ़ी मेहनत किया है। तो चलिए अब आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। बाल गंगाधर तिलक द्वारा स्थापित होम रूल लीग के सचिव कौन थे? होम रूल लीग के सचिव कौन थे बताइएगा। तो यह हो जाएगा N C Kelkar. N C Kelkar जो थे यह थे सचिव और जोसेफ बैप्टिस्टा जो थे यह थे अध्यक्ष। अध्यक्ष होम रूल लीग की स्थापना जो की गई थी बाल गंगाधर तिलक और एनी बेसेंट के द्वारा। इंडियन अनरेस्ट के पुस्तक के लेखक कौन हैं? इंडियन अनरेस्ट पुस्तक के लेखक कौन हैं बताइएगा, इसके लेखक कौन हैं? बाल गंगाधर जो तिलक का जो पत्रिका है यह मराठा और मराठा और केसरी है। मराठा और केसरी, केसरी जो छपती थी मराठी भाषा में और मराठा जो भाषा, मराठा जो पत्रिका था यह इंग्लिश भाषा में छपती थी। गीता रहस्य जो पुस्तक है यह बाल गंगाधर तिलक का है। नेक्स्ट है इंडियन अनरेस्ट पुस्तक के लेखक कौन है बताइएगा। वेलेंटाइन सेरोल, वेलेंटाइन सेरोल हैं, वेलेंटाइन सेरोल। इन्होंने ही बाल गंगाधर तिलक को अशांति का जनक कहा, कहा था और एक आर्य समाज को भी, आर्य समाज को और बाल गंगाधर तिलक को भारत का अशांति कहा था, अशांति का जनक कहा था। बाल गंगाधर तिलक द्वारा स्थापित होम रूल लीग के सचिव कौन थे? थे एन सी केलकर, अध्यक्ष जोसेफ बैप्टिस्टा। गोपाल कृष्ण गोखले ने 1905 ईस्वी में सर्वेंट सोसाइटी की स्थापना की थी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, बांटो और छोड़ो का नारा मुस्लिम लीग ने अपने किस अधिवेशन में दिया था? बांटो और छोड़ो का नारा मुस्लिम लीग ने अपने किस अधिवेशन में दिया था? मुस्लिम लीग की जो स्थापना की गई थी 1906 में ढाका में किया गया था, सलीमुल्लाह खान और आगा खां के नेतृत्व में। इसका जो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी कराची। बांटो और छोड़ो का नारा मुस्लिम लीग ने अपने किस अधिवेशन में दिया था? तो यह कराची अधिवेशन में। यह अधिवेशन कब हुआ था? तो उन्नीस सौ तैंतालीस, उन्नीस सौ तैंतालीस। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर तेरह, कानून की आत्मा की रचना किसने किया? कानून की आत्मा की रचना किसने किया या किसने किया है? Option number B Montesquieu, Montesquieu option number B बिल्कुल राइट आंसर। असत्य मिलान का चयन करें। फ्रांसीसी साम्यवाद का जनक सेंट साइमन है, बिल्कुल। फेबियन सोशलिज्म का नेतृत्व जॉन बर्नार्ड शॉ। आदर्शवासी समाजवादी का प्रवक्ता रॉबर्ट ओवेन। दुनिया का मजदूरों एक हो का नारा रूसो। बताइएगा कौन सा गलत दिया गया है? तो ऑप्शन नंबर डी जो है यह गलत दिया गया है। दुनिया का मजदूर एक हो का नारा दिया था कार्ल मार्क्स ने। किसने दिया था? कार्ल मार्क्स ने दिया था। बाकी सब सही है। फ्रांसीसी साम्यवाद का जनक सेंट साइमन, फेबियन सोशलिज्म का नेतृत्व जॉर्ज बर्नार्ड शॉ, आदर्शवासी समाजवादी का प्रवक्ता रॉबर्ट ओवेन।
अरुणाचल प्रदेश की सीमा निम्न में से किस देश के साथ नहीं लगता है? अरुणाचल प्रदेश की जो सीमा नहीं लगता है बांग्लादेश के साथ नहीं लगता है, जबकि चीन, म्यांमार, भूटान के साथ सीमा लगता है। उत्तरी सह्याद्री की सर्वोच्च शिखर कौन है? उत्तरी सह्याद्री की सर्वोच्च शिखर कौन सा है? तो सर्वोच्च शिखर हो जाएगा कालसुबाई, कालसुबाई। और दक्षिणी, दक्षिण सह्याद्री की सर्वोच्च शिखर कौन सा होगा? दक्षिण सह्याद्री का हो जाएगा कुद्रेमुख, कुद्रेमुख। और इसकी जो लंबाई है अठारह सौ बानवे मीटर, अठारह सौ बानवे मीटर। और कालसुबाई की जो ऊंचाई है यह सोलह सौ छियालीस मीटर, सोलह सौ छियालीस मीटर। नेक्स्ट है अन्नामलाई की सबसे ऊंची चोटी अनाईमुर्दी, नीलगिरी पर्वत की सबसे ऊंची चोटी दोदाबेटा। पूर्वी एवं पश्चिमी घाट का मिलन बिंदु। टोडा जनजाति नीलगिरी पर्वत में ही रहते हैं। किस चैनल जल अंतराल द्वारा मालदीव मिनिकाय को अलग करता है? किस चैनल द्वारा मालदीव मिनिकाय को अलग करता है? तो यह आठ degree channel, option number A. Jowai, Sukri एवं जोजारी किस नदी की प्रमुख सहायक नदी है? जोजाई, सुकरी एवं जोजारी किस नदी की प्रमुख सहायक नदी है? बताइएगा। बाड़ी, लिलड़ी, मिठड़ी, सागी यह सब लूनी की सहायक नदी है। जोवाई, सुकरी, जोजारी, बाड़ी, लीलड़ी, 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 मिठड़ी, मिठड़ी और सागी यह सब लूनी की सहायक नदी है। अब यही सब क्वेश्चन पूछा जाता है जो टेढ़ा टेढ़ा हो, जो कभी आपने सुना नहीं होगा। ऑप्शन नंबर डी इसका राइट आंसर है। केन, बेतवा, चंबल यह सब यमुना की सहायक नदी है। लोहित किसकी है? सुबनसिरी, ब्रह्मपुत्र की। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्न में से कौन सा झील तमिलनाडु व आंध्र प्रदेश के बीच सीमा साझा करता है? कौन सा झील तमिलनाडु व आंध्र प्रदेश के बीच सीमा साझा करता है? तो हो जाएगा पुलिकट झील, पुलिकट झील। लोकटक झील कहाँ है? मणिपुर। लोकटक झील मणिपुर। हुसैन सागर झील आंध्र प्रदेश। हुसैन सागर झील आंध्र प्रदेश या तेलंगाना, इसी दोनों में से कोई एक राज्य में है, आप लोग कंफर्म करके बताइएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, होगेनक्कल भारचुकी एवं बालमुरी जलप्रपात किस नदी पर अवस्थित है? होगेनक्कल भारचुकी एवं बालमुरी जलप्रपात किस नदी पर अवस्थित है? तो यह अवस्थित है कावेरी नदी पर। Option number B, option number B इसका राइट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, जलोढ़ मिट्टी के बारे में निम्न में से दिए गए असत्य कथन का चयन करें। गलत कथन, इसमें पोटास की बहुलता होती है। जी बिल्कुल, पोटास की बहुलता होती है। इसमें नाइट्रोजन, फास्फोरस एवं ह्यूमस की कमी होती है। नाइट्रोजन, फास्फोरस एवं ह्यूमस की कमी होती है। जी बिल्कुल। पुराने को खादर, गौर करिएगा, पुराने को खादर एवं नए को बांगर कहा जाता है, जो कि गलत है। यही राइट आंसर हो जाएगा। पुराने को कहा जाता है, पुराने मिट्टी को बांगर कहा जाता है, बांगर कहा जाता है और नए मिट्टी को खादर कहा जाता है। इसमें कंफ्यूजन होता है, ध्यान रखिएगा। जैसे देखिए, पुराना आई मीन बूढ़ी, ब से हो जाएगा बूढ़ी और ब से हो जाएगा बांगर। इस तरह से याद रखिएगा। उर्वरता के दृष्टिकोण से काफ़ी अच्छी मिट्टी और सर्वाधिक जो भारत में मिट्टी पाई जाती है जलोढ़ मिट्टी, दूसरे स्थान पर है लाल मिट्टी, दूसरे स्थान पर है लाल मिट्टी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, असत्य मिलान का चयन करें।
केंद्रीय कपास अनुसंधान केंद्र अहमदाबाद। गौर करिएगा, केंद्रीय कपास अनुसंधान केंद्र अहमदाबाद जो कि गलत है। केंद्रीय कपास अनुसंधान केंद्र जो है यह नागपुर में है। कहाँ है? नागपुर में है। राष्ट्रीय चाय अनुसंधान केंद्र जोरहट, राष्ट्रीय कॉफी अनुसंधान केंद्र चिकमंगलूर, भारतीय तिलहन अनुसंधान केंद्र यह कहाँ है? हैदराबाद। एक बार फिर से सुनिएगा, केंद्रीय कपास अनुसंधान केंद्र नागपुर, राष्ट्रीय चाय अनुसंधान केंद्र जोरहट, राष्ट्रीय कॉफी अनुसंधान केंद्र चिकमंगलूर, राष्ट्रीय तिलहन अनुसंधान संस्थान कहाँ है? हैदराबाद है। चलिए अब आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, राजस्थान की देगाना किस खनिज पदार्थ के लिए प्रसिद्ध है? राजस्थान की देगाना किस खनिज पदार्थ के लिए प्रसिद्ध है? तो यह प्रसिद्ध है टंगस्टन के लिए। ऑप्शन नंबर बी बिल्कुल राइट आंसर है। सर्वाधिक नगरीय जनसंख्या प्रतिशत वाले राज्य कौन है? सर्वाधिक नगरीय जनसंख्या प्रतिशत वाला राज्य कौन सा है? तो यह राज्य है गोवा। इनमें से कौन परियोजना महाराष्ट्र में अवस्थित नहीं है? महाराष्ट्र में अवस्थित नहीं है। भीमा परियोजना, जायकवाड़ी परियोजना, गिरना परियोजना या सभी के सभी कहाँ हैं? तो महाराष्ट्र में है, जबकि बारगी परियोजना जो है, बारगी परियोजना मध्य प्रदेश, बारगी परियोजना मध्य प्रदेश। भीमा परियोजना भीमा नदी पर है, जायकवाड़ी परियोजना गोदावरी नदी पर है, गोदावरी नदी पर है। इनमें से कौन राष्ट्रीय उद्यान असम में अवस्थित नहीं है? असम में अवस्थित नहीं है। मानस, नामेरी, रायमोना यह सब असम में है, जबकि क्लाउड लेपर्ड जो है, क्लाउड लेपर्ड यह त्रिपुरा में है, त्रिपुरा में है। ऑप्शन नंबर डी इसका राइट आंसर हो जाएगा। आप लोग देख सकते हैं मैंने सारे क्वेश्चन का डिटेल भी निकाला है, उसका क्या आंसर हो पाएगा। चलिए देखिए क्लाउड लेपर्ड कहाँ है? तो यह त्रिपुरा में है, ध्यान रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मूल अधिकारों से संबंधित निम्नांकित निर्णयों का सही कालानुक्रम लिखें। मूल अधिकार से संबंधित, चलिए इसे भी देखते हैं। गोलकनाथ बनाम पंजाब राज, गोलकनाथ बना बनाम पंजाब राज की जो स्थापना की गई थी, इसका जो गठन किया गया था, कब किया गया था आप लोग भी बताएंगे। 1967 में, 1967 में। केशवानंद भारती बनाम केरल राज, इसकी स्थापना 1973 में, 1973 में गठन किया गया था। मिनर्वा मिल्स बनाम भारत संघ, इसकी स्थापना 1980 में। नेक्स्ट है बेरुबाड़ी बनाम भारत संघ, इसकी स्थापना 1960 में किया गया था। एक बार फिर से सुनिएगा, गोलकनाथ बनाम पंजाब राज 1967, केशवानंद भारती बनाम केरल राज 1973, मिनर्वा मिल्स बनाम भारत संघ 1980, बेरुबाड़ी बनाम भारत संघ 1916, 1960। मिलाइएगा, इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा तो आप लोग भी देख सकते हैं, चार, एक, दो और तीन, option number A, option number A. Next है, भारतीय संविधान का कौन सा अनुच्छेद उपराष्ट्रपति के पद को निरूपित करता है? उपराष्ट्रपति के पद पकानी कोका दुयो दसम, इसका जो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए तिरसठ। राष्ट्रपति का पद अनुच्छेद तिरसठ, ऑप्शन नंबर ए।
नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से कौन सी एक समिति पंचायती राज संस्था से संबंधित नहीं है? पंचायती राज संस्था से संबंधित नहीं है, कौन सा संबंधित नहीं है आप लोग बताइएगा। एल एम सिंघवी समिति का संबंध है, अशोक मेहता का भी है, बलवंत राय मेहता, जबकि पी वी एन राव समिति का संबंध पंचायती राज से नहीं है। इनका जो संबंध है गरीबी उन्मूलन से, और इसका गठन किया गया था 1985 को। 1985 को इसका गठन किया गया था, गरीबी उन्मूलन से संबंधित है। एल एम सिंघवी समिति की जो स्थापना की गई थी उन्नीस सौ छियासी में, इसी के सिफारिश के बदौलत ही पंचायती राज को संवैधानिक दर्जा दिया गया था तिहत्तरवां संविधान संशोधन उन्नीस सौ उन्नीस सौ बानवे के द्वारा। अशोक मेहता समिति की स्थापना 1977 में की गई थी और बलवंत राय मेहता त्रिस्तरीय उन्नीस सौ सत्तावन में इसकी स्थापना की गई थी। एक बार फिर से सुनिएगा, पी वी एन राव समिति की स्थापना उन्नीस सौ पचासी, एल एम सिंघवी समिति की स्थापना की गई थी 1986, अशोक मेहता समिति की स्थापना उन्नीस सौ सतहत्तर, उन्नीस सौ सतहत्तर, बलवंत राय मेहता उन्नीस सौ सत्तावन। ध्यान रखिएगा, अशोक मेहता द्विस्तरीय, बलवंत राय मेहता त्रिस्तरीय। अठारह सौ बासठ में निम्नलिखित में से किस भारतीय को तत्कालीन वायसराय लॉर्ड कैनिंग ने अपनी विधान परिषद में नामित किया था? तो बनारस के राजा, पटियाला के महाराज sir Dinkar Rao. Option number D इसका राइट आंसर हो जाएगा। संविधान सभा के सदस्यों में अनुसूचित जनजाति के सदस्यों की संख्या कितनी थी? संविधान सभा के सदस्यों में अनुसूचित जनजाति के सदस्यों की संख्या कितनी थी? तो यह संख्या थी तैंतीस। Option number A, option number A होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, स्वतंत्र भारत के पहले मंत्रिमंडल के संबंध में किसका मिलान गलत है? स्वतंत्र भारत के पहले मंत्रिमंडल के संबंध में किसका मिलान गलत है? देखिए इसका जो आंसर है ना वो गलत दिया गया है, आप लोग भी देखिएगा, डिसाइड करिएगा इसका आंसर क्या होगा। देखिए श्रम मंत्री जगजीवन राम थे, बिल्कुल। रक्षा मंत्री बलदेव सिंह थे, रेलवे मंत्री जॉन मथाई थे। गौर करिएगा, स्वतंत्र भारत के पूछा जा रहा है तो स्वतंत्र भारत के पहले रेलवे मंत्री कौन थे? तो जॉन मथाई थे। विधि मंत्री जोगेंद्र नाथ मंडल नहीं थे। ऑप्शन नंबर डी इसका राइट आंसर हो जाएगा, क्योंकि स्वतंत्र भारत के पहले विधि मंत्री डॉक्टर भीमराव अंबेडकर थे, डॉक्टर भीमराव अंबेडकर थे। और यही आंसर मुझे गलत लगा, इसका जो राइट आंसर दिया गया है ऑप्शन नंबर सी, जैसा कि आप लोग देख भी सकते हैं थर्टी टू नंबर प्रश्न को। देखिए आप लोग भी डिसाइड करिएगा इसका आंसर क्या होगा। थर्टी टू का सी दिया गया है जो मुझे गलत लगा। चलिए आगे बढ़ते हैं, इसका जो आंसर होगा ऑप्शन नंबर डी होगा। आप लोग भी कमेंट करके बताएंगे इसका आंसर क्या होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मिलान करें। भाग ग्यारह में क्या है? भाग ग्यारह में है संघ और राज्यों के बीच संबंध, संघ और राज्यों के बीच संबंध है। भाग पंद्रह में है निर्वाचन, भाग पंद्रह में निर्वाचन। भाग सत्रह में है राजभाषा, भाग अठारह में आपात उपबंध, भाग बीस में है संविधान संशोधन। इसका जो राइट आंसर होना चाहिए तीन एक दो चार पाँच, तीन एक दो चार पाँच, ऑप्शन नंबर तीन एक दो चार पाँच, ऑप्शन नंबर डी इसका राइट आंसर है। निम्नलिखित में से कौन सा महासागरीय धारा हिंद महासागर से संबंधित है? अंगुलहास, अंगुलहास, कनारी, फ्लोरिडा यह सब अटलांटिक कनारी है जो ठंडी जलधारा है, क्यूराइल है जो प्रशांत महासागर का। निम्नलिखित राष्ट्रपति को उसके कार्यकाल के अनुसार व्यवस्थित कीजिए। इसका राइट आंसर बताइएगा क्या हो जाएगा। निम्नलिखित राष्ट्रपति को उसके कार्यकाल के अनुसार व्यवस्थित कीजिए। मैंने इसे बोर्ड पे बताया भी आप लोग को। देखिए, पहले जो राष्ट्रपति बने थे डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद, दूसरे राष्ट्रपति, पहले राष्ट्रपति डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद, दूसरे राष्ट्रपति सर्वपल्ली राधाकृष्णन, तीसरे राष्ट्रपति जाकिर हुसैन, जाकिर हुसैन के बाद बीवी गिरी, बीवी गिरी, बीवी गिरी के बाद पांचवें जो राष्ट्रपति बने थे फखरुद्दीन अली अहमद, छठे राष्ट्रपति नीलम संजीवा रेड्डी, सातवें राष्ट्रपति ज्ञानी जैल सिंह, आठवें राष्ट्रपति के आर नारायणन, के आर नारायणन, नौवें राष्ट्रपति शंकर दयाल शर्मा, दसवें जो राष्ट्रपति बने थे यह बने थे आर वेंकट रमन, ग्यारहवें ए पी जे अब्दुल कलाम, बारहवें प्रतिभा देवी सिंह पाटिल, तेरहवें प्रणब मुखर्जी, चौदहवें राष्ट्रपति बने थे रामनाथ कोविंद और पंद्रहवें राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू। इस तरह से अगर मिलाइएगा तो आंसर आ जाएगा। सबसे पहले डॉक्टर जाकिर हुसैन फोर, उसके बाद बीबी गिरी, बीबी गिरी के बाद ज्ञानी जैल सिंह, ज्ञानी जैल सिंह के बाद के आर नारायणन। ऑप्शन नंबर हो जाएगा B, option number B. Diego Garcia कहाँ स्थित है? डियागो गार्सिया कहाँ है? तो यह है हिंद महासागर। निम्नलिखित में से किसे स्वर्ण का नगर कहा जाता है? स्वर्ण द्वार का नगर कहा जाता है। किसे स्वर्ण द्वार का नगर कहा जाता है? तो सैन फ्रांसिस्को। निम्नलिखित में से कौन भारत के प्रधानमंत्री से बनने से पहले मुख्यमंत्री नहीं थे? चौधरी चरण सिंह यूपी के मुख्यमंत्री रह चुके हैं, मोरारजी देसाई बम्बई के, बीपी सिंह, बीपी सिंह विश्वनाथ प्रताप सिंह यह यूपी के ही मुख्यमंत्री रह चुके हैं, जबकि चंद्रशेखर आजाद जो है, चंद्रशेखर जो है यह मुख्यमंत्री नहीं रहे हैं, ये चंद्रशेखर मुख्यमंत्री नहीं रहे हैं। भारत में सबसे अधिक जैव विविधता संपन्न क्षेत्र कौन सा है? तो यह पश्चिमी घाट है। भारत में सबसे अधिक जैव विविधता संपन्न क्षेत्र कौन सा है? तो पश्चिमी घाट। भारत में प्रोजेक्ट टाइगर नामक कार्यक्रम कब से प्रारंभ किया गया? उन्नीस सौ तिहत्तर। वन्य जीव संरक्षण परियोजना उन्नीस सौ बहत्तर। हाथी के लिए दो हज़ार दो। अम्ल वर्षा के लिए निम्न में से कौन ज़्यादा उत्तरदायी है? अम्ल वर्षा के लिए निम्न में से कौन ज़्यादा उत्तरदायी है? तो एसओ टू और एन ओ टू। भोपाल की यूनियन कार्बाइड फैक्ट्री में दुर्घटना कब हुई थी जिसमें मिथाइल आइसोसाइनाइड का स्राव हुआ था, हजारों लोग मारे गए थे? यह हुआ था तीन दिसंबर उन्नीस सौ चौरासी को। Option number A, option number A इसका राइट आंसर है। एक पार्सेक कितने प्रकाश वर्ष के बराबर होते हैं? एक पार्सेक कितने पार्सेक के बराबर होते हैं? तो थ्री पॉइंट टू सिक्स, बिल्कुल राइट आंसर है ऑप्शन नंबर ए, ना कि सी होगा। ऑप्शन नंबर ए बिल्कुल राइट आंसर है।
निम्न में से किस उपकरण के द्वारा ध्वनि ऊर्जा को विद्युत ऊर्जा में रूपांतरण किया जाता है? किस उपकरण के द्वारा ध्वनि ऊर्जा को विद्युत ऊर्जा में रूपांतरण किया जाता है? तो रूपांतरण किया जाता है माइक्रोफोन, ऑप्शन नंबर बी। सरल आवर्त गति करने वाला कण जब अपनी मध्यमान स्थिति से गुजरता है, मध्यमान स्थिति से गुजरता है तो निम्न में से कौन अधिकतम होता है? सरल आवर्त गति करने वाला कण जब अपनी मध्यमान स्थिति से गुजरता है तो निम्न में से कौन अधिकतम होगा? तो यह हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, गतिज ऊर्जा। गतिज ऊर्जा बराबर हाफ एम वी स्क्वायर, स्थितिज ऊर्जा बराबर एम जी एच। नेक्स्ट है, ध्वनि के कुछ किस गुण के कारण, ध्वनि के किस गुण के कारण तेज या मंद सुनाई देती है? तो प्रबलता के कारण, प्रबलता के कारण। ठोस में ऊष्मा का संचरण किस विधि द्वारा होता है? ठोस में ऊष्मा का संचरण जो होता है यह होता है किस विधि द्वारा? तो यह चालन विधि द्वारा। निम्न में से किस रंग के प्रकाश का प्रकीर्णन सबसे कम होता है? प्रकीर्णन सबसे कम होता है लाल में और तरंग दैर्ध्य सर्वाधिक होता है लाल में। तरंग दैर्ध्य सर्वाधिक किसमें होता है? तो लाल में, और प्रकीर्णन सबसे कम होता है। वही अपोजिट बैगनी को देख लीजिए, प्रकीर्णन सबसे ज़्यादा होता है बैगनी में और तरंग दैर्ध्य सबसे कम होता है। इंद्रधनुष का जो बीच का नाम रंग जो है यह हरा है। सबसे अधिक आयनन क्षमता किस किरण का होता है? सबसे अधिक आयनन क्षमता किस किरण का होता है? इसका भी आंसर मेरे ख्याल से गलत दिया गया है, आप लोग भी डिसाइड करिएगा इसका आंसर क्या होगा। सबसे अधिक आयनन क्षमता जो होता है यह गामा किरण का होता है, जिसकी खोज रॉन्टजन ने किया था। इसका जो आंसर दिया गया है ऑप्शन नंबर ए दिया गया है, जो मुझे गलत लगा। आप लोग क्या डिसाइड करते हैं, आप लोग कमेंट करके बताएंगे। ऑप्शन नंबर सी मेरे ख्याल से सही है। सबसे पहले इलेक्ट्रॉन के आवेश का सफलतापूर्वक निर्धारण किसने किया? इलेक्ट्रॉन के आवेश का सफलतापूर्वक निर्धारण किसने किया? मिलिकन ने। नेक्स्ट है, किस तत्व का इलेक्ट्रॉन बंधुता सबसे अधिक होता है? किस तत्व का इलेक्ट्रॉन बंधुता सबसे अधिक होता है? तो क्लोरीन का, ऑप्शन नंबर बी। निम्न में से किस अम्ल को म्यूरिएटिक अम्ल कहा जाता है? हाइड्रोक्लोरिक अम्ल को म्यूरिएटिक अम्ल कहा जाता है, ऑप्शन नंबर ए। एलपीजी का प्रमुख घटक निम्न में से कौन है? एलपीजी का प्रमुख घटक कौन सा है? प्रमुख घटक पूछा जा रहा है तो ये ब्यूटेन हो जाएगा, प्रोपेन ब्यूटेन, लेकिन ऑप्शन के अकॉर्डिंग डी सी हो जाएगा, ब्यूटेन होगा, एक ही चुनना है। निम्नलिखित में से किसे प्रोड्यूसर गैस के नाम से जाना जाता है? प्रोड्यूसर गैस के नाम से C O plus N two को, C O plus N two को। मिलेराइट किसका अयस्क है? मिलेराइट किसका अयस्क है? या जो अयस्क है यह हो जाएगा किसका? निकेल का, ऑप्शन नंबर ए। लार ग्रंथि से निम्न में से कौन सा एंजाइम का स्रवण नहीं होता है? लार ग्रंथि से निम्न में से कौन सा एंजाइम का स्रवण नहीं होता है? तो पेप्सिन का नहीं होता है, जबकि टाइलिन का स्रवण होता है। चपटे कृमि का उत्सर्जन निम्न में से किसके द्वारा होता है? देखिए इस क्वेश्चन को मैंने गूगल पे सर्च किया तो कोई मेलपीगियन नलिका बता रहा है, कोई ज्वाला कोशिका बता रहा है। अब जो सर जो बताए हैं इसमें जो आंसर दिया गया है ऑप्शन नंबर ए दिया गया है। ये भी गूगल पे बता रहा है आंसर और ये भी बता रहा है, तो इसमें मैं क्लियर नहीं कर पाई हूँ, आप लोग क्लियर कर लीजिएगा। हालांकि इसका जो आंसर दिया गया ऑप्शन नंबर ए दिया गया है। निम्न में से कौन कर्ण अस्थियाँ नहीं है, मतलब कान की अस्थि नहीं है, कौन सा नहीं है? मैलियस, इनकस, स्टेपिज, सबसे छोटी हड्डी स्टेपिज ही है। ह्यूमस जो है यह कान की अस्थि नहीं है, ऑप्शन नंबर बी। इनमें से कौन मोनोसेक्राइड नहीं है? मोनोसेक्राइड माल्टोज जो है मोनोसेक्राइड नहीं है, यह डाइसेक्राइड है, जबकि ग्लूकोज, गैलेक्टोज, फ्रक्टोज ये सब मोनोसेक्राइड का उदाहरण है। प्रोटीन शब्द का प्रयोग सर्वप्रथम किसने किया था? प्रोटीन शब्द का प्रयोग सर्वप्रथम बर्जेलियस, ऑप्शन नंबर बी। कालाजार किस परजीवी के कारण होता है? कालाजार जिसके लिए डीपी टीका टीका लगाया जाता है, डीपीटी डिप्थीरिया, काली खांसी और टिटनस के लिए लगाया जाता है। डीपीटी जो है काली खांसी, डिप्थीरिया और टिटनस के लिए लगाया जाता है। यहाँ पे कालाजार किस परजीवी के कारण होता है वो बताइएगा, तो यह हो जाएगा लिस्मेनिया डोनावानी, लिस्मेनिया डोनावानी। उच्च श्वसन में किसका प्रतिशत ऑक्सीजन छोड़ा जाता है? उच्च श्वसन में कितना प्रतिशत ऑक्सीजन छोड़ा जाता है? लगभग सत्रह परसेंट, लगभग सत्रह परसेंट, क्योंकि ऑक्सीजन जो छोड़ा जाता है यह सोलह पॉइंट कुछ होता है, सोलह पॉइंट कुछ होता है। वही कार्बन डाइऑक्साइड जो है यह चार परसेंट, लगभग चार परसेंट छोड़ा जाता है। ऑप्शन नंबर बी इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है four point four percent C O two और सोलह पॉइंट फोर परसेंट यही ऑक्सीजन छोड़ा जाता है। कंप्यूटर का पितामह किसे कहा जाता है? बिल्कुल इजी क्वेश्चन। कंप्यूटर का पितामह चार्ल्स बेबेज को, चार्ल्स बेबेज को। भारत का पहला एक्वा पार्क किस राज्य में स्थापित किया जाएगा? भारत का पहला एक्वा पार्क किस राज्य में स्थापित किया जाएगा? तो यह स्थापित किया जाएगा Arunachal Pradesh, option number B, Arunachal Pradesh. विश्व हिंदी सम्मेलन की मेजबानी करने वाला प्रशांत क्षेत्र का पहला देश कौन बनेगा? तो यह बन गया है कौन? Fiji, option number A. ISRO के सबसे भारी rocket L V M three M two ने कितने उपग्रहों को ऑर्बिट में स्थापित किया है? इसरो के सबसे भारी rocket L V M three M two ने कितने उपग्रहों को स्थापित किया है? यह thirty six, option number B. हाल ही में किसे बीसीसीआई के नए अध्यक्ष के रूप में चुना गया है? रोजर बिन्नी को, रोजर बिन्नी को बीसीसीआई के नए अध्यक्ष के रूप में चुना गया है। निम्नलिखित में से साहित्य लहरी के लेखक कौन है? साहित्य लहरी सूरदास, सूरदास। गोरा के लेखक कौन है? गोरा, रविन्द्रनाथ टैगोर। निम्न में से देशरत्न के उपन्यास से किस व्यक्ति को जाना जाता है? देशरत्न डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद, अजातशत्रु डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद। कश्मीर का अकबर जैनुल आबदीन, इसी ने सबसे पहले जजिया कर को समाप्त किया था। आईएमएफ के अनुमानों के अनुसार 2022 में पीपीपी आधारित प्रति व्यक्ति जीडीपी द्वारा दुनिया की सबसे बड़ी अर्थव्यवस्था किस देश की है?
इसका जो आंसर दिया गया है ऑप्शन नंबर दिया गया है ए, भारत सॉरी चीन का, चीन का ऑप्शन नंबर ए। वायुसेना दिवस, वायुसेना दिवस कब मनाया जाता है? यह मनाया जाता है आठ अक्टूबर, आठ अक्टूबर। चार दिसंबर को क्या मनाया जाता है? चार दिसंबर को नौसेना दिवस। पंद्रह जनवरी को क्या मनाया जाता है? थल सेना दिवस। विश्व व्यापार संगठन की स्थापना किस वर्ष किया गया है? विश्व व्यापार संगठन की स्थापना डब्ल्यू टी ओ की स्थापना किस वर्ष किया गया था? तो एक जनवरी उन्नीस सौ पंचानवे को। World Trade Organization, option number A इसका राइट आंसर हो जाएगा। इसका मुख्यालय कहाँ है? तो यह हो जाएगा जिनेवा। इसके अध्यक्ष वर्तमान में नौजी आईवेला है, ऐसा ही नाम थोड़ा टेढ़ा है इनका। निम्न में से कौन कराची से प्रकाशित होने वाला समाचार पत्र है? यह सबसे फेमस समाचार पत्र है जिसका स्थापना मोहम्मद अली जिन्ना ने किया था। मोहम्मद अली जिन्ना ने छब्बीस अक्टूबर, छब्बीस अक्टूबर उन्नीस सौ इकतालीस को दिल्ली में स्थापना किया था। और ये जो समाचार पत्र है डॉन, जो कराची से प्रकाशित होता है। ऑप्शन नंबर डी इसका राइट आंसर हो जाएगा। निजी क्षेत्र और बाजार के सापेक्ष राज्य व सरकार की भूमिका के आधार पर अर्थव्यवस्थाओं को कितने श्रेणियों में वर्गीकृत किया जाता है? अर्थव्यवस्था को कितने श्रेणियों में वर्गीकृत किया जाता है? जब वर्गीकृत किया गया तीन। जर्मन एवं पोलैंड के बीच कौन अंतर्राष्ट्रीय सीमा है? यह है हिंडनबर्ग रेखा, हिंडनबर्ग रेखा। राज्यसभा के नामांकित होने वाली प्रथम महिला फिल्म अभिनेत्री कौन है? तो यह नरगिस दत्त, नरगिस दत्त जो कि संजय दत्त की माँ है, सुनील दत्त की वाइफ है। दक्षिणी ध्रुव पर पहुंचने वाला विश्व का प्रथम व्यक्ति कौन था? दक्षिणी ध्रुव पर पहुंचने वाला तो यह हो जाएगा दक्षिणी ध्रुव एमंडसन, एमंडसन। और रॉबर्ट पियरी उत्तरी ध्रुव, रॉबर्ट पियरी उत्तरी ध्रुव। रॉबर्ट पियरी जो थे उत्तरी ध्रुव पर कब गए थे? तो यह गए थे छः अप्रैल, छः अप्रैल उन्नीस सौ नौ को, छः अप्रैल उन्नीस सौ नौ को। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत में सबसे लंबा सड़क पुल कौन सा है? पहले था महात्मा गांधी सेतु पुल, अब कौन बन गया है? भूपेन हजारिका सेतु पुल। ऑप्शन नंबर ए। इसका नाम जो है ढोला सादिया भी है, इसे ढोला सादिया सेतु भी कहा जाता है। यह लोहित नदी पर है। छब्बीस मई दो हज़ार सत्रह, छब्बीस मई दो हज़ार सत्रह को नरेंद्र मोदी ने इसका उद्घाटन किया था। इसकी जो कुल लंबाई है nine point nine point one five kilometre है। वही महात्मा गांधी सेतु पुल जो कि गंगा नदी पटना में स्थित था, इसका जो लंबाई है फाइव पॉइंट सेवन किलोमीटर। निम्नलिखित में से भारत का प्रथम पनडुब्बी कौन सा है? भारत का प्रथम पनडुब्बी कौन सा है? इसका आंसर आप लोग बताइएगा। हालांकि इसका आंसर जो दिया गया आईएनएस कावेरी। भारत का प्रथम पनडुब्बी जो है यह आईएनएस अरिहंत है, आईएनएस अरिहंत है। ऑप्शन के अकॉर्डिंग आप लोग कमेंट करके बताइएगा। खनन और उत्खनन में संलग्न श्रम की प्रकृति को निम्न में से किसके जरिए संकेतित किया जाता है?
ऑप्शन नंबर हो जाएगा इसका ए, रेड कॉलर जॉब। पाँच घंटियाँ क्रमशः छः, आठ, बारह, अठारह, पैंतालीस सेकंडों के अंतराल पर बजती है। यदि वे प्रातः आठ बजे एक साथ बजना आरंभ कर दे तो पुनः वे कितने देर बाद इकट्ठी बजेगी? इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, छः मिनट। मैंने इसे सॉल्व नहीं किया है, आप लोग सॉल्व कर लीजिएगा। एटी टू का आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, अठारह हज़ार। एटी थ्री का right answer option number D, तैंतीस पूर्णांक एक बटा तीन। इसका जो आंसर दिया गया मैं वही बता रही हूँ, आप लोग भी एक बार सॉल्व कर लीजिएगा, क्योंकि मैं बिहार पुलिस का तैयारी नहीं करती हूँ। अगर मैं बिहार पुलिस का तैयारी करती तो मैथ को भी मैं सॉल्व करने का प्रयास करती। नेक्स्ट है एटी फोर नंबर, इसका जो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए। एटी फाइव का आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, पैंतालीस किलोमीटर पर घंटा की चाल से जा रही एक सौ तीस मीटर लंबी रेलगाड़ी एक पुल को पार करने में तीस सेकेंड लेती है, तो इस पुल की लंबाई कितनी है? दो सौ पैंतालीस मीटर। एटी सिक्स का आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी। किसी धन का तीन वर्ष में चक्रवृद्धि मिश्रण छः हज़ार छः सौ नब्बे तथा छः वर्ष में चक्रवृद्धि मिश्रण एक हज़ार पैंतीस हो जाता है, दस हज़ार पैंतीस है शायद, हाँ दस हज़ार पैंतीस हो जाता है, वह धन कितना है? इसका right answer option number C. Eighty seven का हो जाएगा सी। एटी एट नंबर ट्रिकोमेट्री से दिया गया है, ऑप्शन नंबर डी होगा एटी एट का। वीडियो को पोस्ट कर लीजिएगा, हालांकि मैं इसका पीडीएफ आप लोग को दूंगी, आप लोग पीडीएफ के लिए टेंशन ना लें, मैं वो सभी पीडीएफ आप लोग को दे दी हूँ, वन टू और थ्री फोर का, इसका भी मैं आप लोग को पीडीएफ प्रोवाइड करवा दूंगी। नाइन्टी का जो आंसर हो जाएगा, एटी नाइन का ऑप्शन नंबर डी होगा, नाइन्टी का आंसर हो जाएगा option number A. Next question है हिंदी से, निम्नलिखित वाक्यों में से अशुद्ध वाक्य को पहचानिए। अशुद्ध वाक्य, मेरे ऊपर कृपा करें, मेरे ऊपर कृपा करें, यह गलत दिया गया है। हिंदी में कंफ्यूजन होता है, ऐसा लग रहा है कि ये भी सही है। श्रीमती गांधी भारत की प्रथम भारत की प्रधानमंत्री थी, श्रीमती गांधी भारत की प्रधानमंत्री थी। मेरे घर के सामने पाठशाला है, वहाँ भारी भीड़ थी, यह सब सही दिया गया है। इत्यादि शब्द का सही संधि विच्छेद होगा इति प्लस आदि, इति प्लस आदि। निम्नलिखित में से कौन सा शब्द बहुव्रीहि समास का उदाहरण है? बहुव्रीहि समास दशानन, ऑप्शन नंबर बी। 94 निम्नलिखित में से एक स्वर्ण का पर्यायवाची शब्द नहीं है, स्वर्ण का पर्यायवाची नहीं है। हिरण्य जो है सोना का पर्यायवाची नहीं है, जबकि हाटक, कलधौत, हेम, ये सब देखिएगा, मैं ये सबको नहीं सर्च की हूँ। हिंदी में कुल कितने स्वर्ण सर्वनाम होते हैं? हिंदी में कुल कितने सर्वनाम होते हैं? यह होते हैं ग्यारह, ग्यारह। In the following question out of the given four alternatives, select the alternative which best express the meaning of the idiom phrase to have an itching plan. Palm है। इसका जो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी होगा, to be greedy for money.
Choose the word that is opposite in meaning to the given word. Subtracted का क्या होगा? तो ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा, एडजंक्ट, एडजंक्ट होगा। Choose the word that means the same as the given word. Explicit का हो जाएगा 98 का option number D. Specific. Choose the word that can substitute the given group of word. A house of shelter for a dog. 99 का दिया गया ऑप्शन नंबर ए। लास्ट प्रश्न, इसका जो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा। चलिए 100 क्वेश्चन को हमने कंप्लीट कर लिया। वीडियो कैसा लगा? बहुत मेहनत मैंने किया था, देख सकते हैं मैंने कोई भी क्वेश्चन का आंसर जो है गलत नहीं बताया है। फिर भी कोई क्वेश्चन में आप लोग को डाउट अगर लगता है तो आप लोग बेशक कमेंट कर सकते हैं। अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लेंगे, लाइक नहीं किया तो लाइक कर लेंगे वीडियो को। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। पीडीएफ आप लोग को टेलीग्राम चैनल पर मिल जाएगा। पीडीएफ के लिए आप लोग टेंशन ना लें, टेलीग्राम चैनल से आप लोग ज्वाइन कर लें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, फिर से आप लोग को धन्यवाद।